नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे चंद्रमा की। ज्योतिष में चंद्रमा को क्यों इतना महत्व दिया जाता है, इस पर चर्चा करेंगे और भी तमाम बिंदुओं पर हम बात करेंगे जो चंद्रमा से जुड़ी हुई हैं। मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ज्योतिष ही एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा हम वर्तमान, भूत और भविष्य देख सकते हैं। ज्योतिष में हम नवग्रहों में विशेष रूप से सूर्य और चंद्रमा को महत्वपूर्ण मानते हैं। इनके बिना ज्योतिष हो ही नहीं सकता। यानी ज्योतिष, जिसे हम काल पुरुष का नेत्र कहते हैं, वे नेत्र यही दो ग्रह हैं। दोनों ही प्रकाश ग्रह हैं। ज्यादातर योगों का निर्माण इन्हीं दो ग्रहों से हुआ है। यदि किसी जन्म पत्रिका में ये दोनों ही ग्रह कमजोर हुए तो निश्चित मानिए कि उस जातक की जीवन नैया सुगमता से तो नहीं चल पाएगी। उसके जीवन में खुशियां नहीं हो सकती, उन्नति नहीं हो सकती। काल गणना में भी इन्हीं दो ग्रहों की भूमिका रहती है। जैसा आप सभी जानते ही होंगे कि चंद्रमास और सौरमास, सूर्य से सौरमास और चंद्रमा से चंद्रमास। तो मित्रों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इन दो महत्वपूर्ण ग्रहों में से एक चंद्रमा ग्रह की। हालांकि चंद्रमा पर मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूं और अपने कई वीडियोस में बताता भी रहता हूं चंद्रमा के विषय में। चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह ही है, लेकिन इतना महत्वपूर्ण है कि उसे ग्रह जितना महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है, इसलिए हमारे सबसे निकट है और इसी कारण इसका सर्वाधिक प्रभाव भी हम पर पड़ता है। चंद्रमा शीघ्रगामी ग्रह है, इस कारण इसकी शुक्लता यानी प्रकाश घटता बढ़ता रहता है। सवा दो दिन में ही एक राशि का भ्रमण कर लेते हैं चंद्रमा। चंद्रमा में आकर्षण शक्ति है, जिसके कारण ये पृथ्वी पर स्थित जल राशि को अपनी ओर खींचते हैं। ज्वार भाटा आने का कारण भी यही चंद्रमा है, इनकी आकर्षण शक्ति है। चंद्रमा को स्त्री ग्रह समझा जाता है स्वभाव से। चंद्रमा मनः शक्ति भी है, कहा जाता है ना, चंद्रमा मनसो जाता। मन का प्रतिनिधि ग्रह चंद्रमा है। जन्म नक्षत्र का निर्धारण भी चंद्रमा से होता है, जन्म राशि का भी निर्धारण चंद्रमा से होता है।
चंद्रमा को ही आधार मानकर ज्योतिष की सभी गणनाएँ की जाती हैं। चंद्रमा को औषधियों का स्वामी भी कहा गया है। शुक्ल पक्ष में बढ़ते हैं तो कृष्ण पक्ष में घटते हैं या क्षीण होते जाते हैं। एक पूर्णिमा से दूसरी पूर्णिमा के बीच की समयावधि चंद्रमास कहलाती है और एक चंद्रमास में दो पक्ष होते हैं, यानी शुक्ल पक्ष और दूसरा कृष्ण पक्ष। इस तरह से कुल बारह चंद्रमासों में हुए चौबीस पक्ष। चंद्रमा को ऐसा वर्णन आता है कि चंद्रमा को प्रजापति दक्ष ने अपनी 27 कन्याओं को पत्नी रूप में सौंपा था और यही 27 नक्षत्र पत्नियाँ समझी जाती हैं चंद्रमा की। यही 27 नक्षत्र गणना का आधार भी है। चंद्रमा रोहिणी, हस्त और श्रवण नक्षत्रों के स्वामी हैं। इनका विंशोत्तरी महादशा काल होता है दस वर्षों का। चंद्रमा की राशि होती है कर्क। शुक्ल पक्ष में चंद्रमा बलवान होते हैं और कृष्ण पक्ष में क्षीण अवस्था में। तो चंद्रमास का नामकरण किया गया है उस नक्षत्र के नाम पर, जिस नक्षत्र पर चंद्रमा पूर्णिमा के दिन स्थित होते हैं। मुहूर्त के लिए इन चंद्रमासों का विशेष महत्व होता है, ये भी आप सभी को पता ही होगा। तो इस तरह चंद्रमा का बहुत महत्व है ज्योतिष में, मुहूर्त में। चंद्रमा के जन्म के विषय में कई कथाएँ प्रचलित हैं पुस्तकों में। प्राचीन पुस्तकों में तो प्रचलित हैं ही ये कथाएँ। ब्रह्म पुराण में एक कथा आती है कि अत्रि ऋषि को राजा भद्राश्व ने अपनी दस कन्याएँ भार्या के रूप में प्रदान की थी। इनमें से भद्र नामक भार्या से सोम की उत्पत्ति मानी जाती है। चंद्रमा बड़े शरीर वाले हैं। ये युवा और प्रौढ़ दोनों ही अवस्थाओं वाले हैं। ये तीन चक्र के दस घोड़ों से युक्त रथ वाले हैं। हमारे शरीर में जो रक्त प्रवाह है, विशेषकर सफ़ेद कार्पसल्स चंद्रमा के अधिकार क्षेत्र में आता है। चंद्रमा का वर्ण श्वेत है। इनके एक हाथ में गदा व दूसरा हाथ वर मुद्रा में है। इनकी वाणी मृदु है, स्वभाव व शरीर से कोमल है। मित्रों, यदि किसी की भी जन्म पत्रिका में चंद्रमा मज़बूत है और मज़बूत आपकी इनकी जो राशि है वृषभ इनकी राशि नहीं है, लेकिन वृषभ राशि में चंद्रमा उच्च के माने जाते हैं। चंद्रमा की स्वराशि है कर्क। वृष राशि में चंद्रमा की उच्च अवस्था होती है। निश्चित रूप से उस व्यक्ति का मनोबल उच्च होगा, अच्छा होगा। वह जल्दी हार मानने वाला और निराश होने वाला नहीं होगा यदि चंद्रमा कुंडली में मजबूत है। लेकिन पक्ष बलहीन अपनी नीच राशि वृश्चिक में और अन्य तरह से पापी ग्रहों के प्रभाव में आने से कमजोर चंद्रमा अनेक प्रकार की दिक्कतें खड़ी करते हैं। स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें भी चंद्रमा के कारण होती हैं। कुंडली में अशुभ राहु व केतु का प्रबल प्रभाव व शनि का प्रभाव चंद्रमा को बुरी तरह दूषित कर देता है और तब जातक तमाम तरह की मानसिक दिक्कतों का, मानसिक रोगों का, डिप्रेशन आदि का शिकार भी हो सकता है। उसमें अनिद्रा व बेचैनी भी देखी जाती है। मित्रों, चंद्रमा का महत्व तो इतना अधिक है कि ज्योतिष में चंद्र कुंडली बनाकर भी जातक के विषय में जानने का प्रयास किया जाता है। सोमवार को चंद्रमा से संबंधित वस्तुओं का दान करना चाहिए यदि चंद्रमा नीच अवस्था में हो। चंद्रमा क्षीण है तो फिर चंद्रमा से संबंधित वस्तुओं का दान करें और ये वस्तुएं हो सकती हैं सफेद वस्त्र, चांदी, चावल, दूध, मोती, शंख आदि। इन वस्तुओं का दान करना चाहिए सोमवार को। शिव जी पर जल चढ़ाना चाहिए, प्यासे लोगों को पानी पिलाना चाहिए, माता व माता के समान स्त्रियों की सेवा करनी चाहिए। सोमवार को व्रत करना चाहिए। चंद्रमा के मंत्रों के जप से भी चंद्रमा के उपाय करने चाहिए। इससे भी चंद्रमा से संबंधित कष्टों की शांति होती है। किसी ब्राह्मण को खीर भी खिलाने से चंद्रमा की अशुभता दूर होती है। पूर्ण चंद्र के दिन चंद्रमा को अर्घ्य प्रदान करने से भी चंद्र ग्रह की शांति होती है। चंद्रमा कमजोर हो तो जल को कभी दूषित नहीं करना चाहिए। ऐसे जातक विशेष ध्यान रखें जिनकी जन्म पत्रिका में चंद्रमा दूषित अवस्था में है, कमजोर है, तो उन्हें भूल कर भी कभी जल को दूषित नहीं करना चाहिए, व्यर्थ नहीं बहाना चाहिए, बल्कि वर्षा के पानी को एक कांच की बोतल में भरकर अपने घर में रखना चाहिए। अक्सर ऐसे लोगों को गंगा स्नान या अन्य पवित्र नदियों में स्नान भी करना चाहिए।
मित्रों, मैंने प्रयास किया कि कम से कम समय में आपको चंद्रमा के विषय में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने का प्रयास करूँ। आशा है आपको ये जानकारी लाभान्वित करेगी। आगे भी मेरा प्रयास होगा कि ऐसी ही जानकारी आपको प्रदान करता रहूँ। फ़िलहाल तो यहीं पर अपनी वाणी को विराम दूँगा। मिलेंगे अगले वीडियो में फिर किसी नए विषय के साथ। तब तक सिया राम, नमस्कार।